नमस्कार बच्चों, आज फिर दोबारा से आपका हमारे YouTube channel kids learning में आपका स्वागत है। Kids Learning में हम worksheet कर रहे थे कक्षा 4 Subject Hindi के पार्ट संख्या 5 दोस्त की पोशाक। दोस्त की पोशाक की worksheet हम कर रहे थे। मैंने part11 से लेके part10 तक इस worksheet के बना चुका हूँ। ये worksheet आपको हमने प्लेलिस्ट बना रखी है work, worksheet hashtag worksheet class 4 hindi के नाम से, हैशटैग worksheet class 4 hindi के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है। आप उस प्लेलिस्ट में जाके सारे पार्ट्स आप देख सकते हो। तो मैं बता देता हूँ किस पार्ट में हमने कौन सा क्वेश्चन कवर कर रखा है। फर्स्ट पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर 1 कवर कर रखा है। सेकंड पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर 2 को कवर करा है। क्वेश्चन नंबर 3 पार्ट 3 में, क्वेश्चन नंबर 4 को हमने दो पार्ट्स में कवर किया है, क्वेश्चन पार्ट 4 और पार्ट 5 में, क्योंकि लंबा क्वेश्चन था ये। पार्ट क्वेश्चन नंबर 5 को पार्ट 5 में कवर किया है और पार्ट 6 में क्वेश्चन नंबर 6 कवर किया है। पार्ट 8 में क्वेश्चन नंबर 7, पार्ट 9 में क्वेश्चन नंबर 8 और part10 में क्वेश्चन नंबर 9। आज पार्ट न-, पार्ट नंबर 11 करेंगे इस worksheet का, जो कि आखिरी पार्ट होगा इस worksheet का, जिसमें क्वेश्चन नंबर 10 और क्वेश्चन नंबर 11 कंप्लीट कर देंगे। फिर ये worksheet कंप्लीट, कंप्लीट हो जाएगी हमारी। और फिर आप नए इससे, अ, नसरुद्दीन का निशाना, इससे अगला पार्ट है नसरुद्दीन का निशाना, उसकी worksheet हम करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। ऐसी worksheet आपको किसी भी चैनल पे नहीं मिलेगी फ्री में। और फ्री में ये worksheet लेना चाहते हो तो आपको क्या करना है, मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से ये worksheet ले सकते हो। जिन बच्चों को पता है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या होता है यूट्यूब में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने इस worksheet का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और जो नहीं जानते डिस्क्रिप्शन बॉक्स क्या होता है, तो मैं उनको बता देता हूँ कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कैसे जाएं। यहाँ पे वीडियो चलेगी यूट्यूब पे, यहाँ पे टाइटल होगा और यहाँ पे मोर का बटन होगा। ये हमारे चैनल का नाम है Kids Learning के नाम से। यहाँ पर आपका मोर का बटन होगा, मोर के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे नया पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके से। ये ओपन हो जाएगा, यहाँ पे एक लिंक आएगा, उसके बाद दोबारा मोर का बटन क्लिक करना है अगर फ़ोन में देख रहे हो। अगर आप कंप्यूटर और लैपटॉप में देख रहे हो तो दो, दो लिंक आ जाएंगे। तो दूसरा लिंक जो होगा worksheet का होगा। फिर दोबारा मोर के बटन पे जाना है और फिर इस तरीके से आपके सामने कुछ लिंक्स ओपन हो जाएंगे। ये जी जो लिंक है मैं आपको बता दूं, ये class 4 हमने एक whatsapp group बनाया उसका लिंक है, उस आप ज्वाइन कर सकते हो। ये worksheet का लिंक है, इस worksheet के लिंक से आप ये worksheet डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, चलो अपने क्वेश्चन पे वापस चलते हैं। part 10, आज सॉरी क्वेश्चन नंबर 10 कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में सिर्फ क्या करना है हमें, रेखा खींचकर वाक्य पूरा करो। जो नसरुद्दीन दोस्त की पोशाक जो पार्ट है उसमें कुछ सेंटेंसेस आपको कंप्लीट करने हैं। यहाँ पे हाफ सेंटेंस दे रखा है, हाफ सेंटेंस यहाँ दे रखा है, तो इन हाफ हाफ सेंटेंस को आपको कवर करना है। तो मैं कर देता हूँ इनको आपकी, चलो इसे कवर करते हैं। ठीक है, चलो दोस्त, चलो दोस्त मोहल्ले में घूम आए। तो, तो चलो दोस्त का क्या होगा बेटा, मोहल्ले में घूम आए। ठीक है, खैर अपनी इस मामूली सी पोशाक में मैं लोगों से नहीं मिल सकता। अपनी इस मामूली सी पोशाक में मैं लोगों से नहीं मिल सकता, ऐसा किसने कहा था? ऐसा जमाल साहब ने कहा था। जमाल साहब ने कहा था नसरुद्दीन से। एक बार मैं इस तीर को हटा देता हूँ। ठीक है, अब आगे वो जो गए, वो जो अचकन इन्होंने पहन रखी है वह मेरी है। ये किसने कहा था? ये नसरुद्दीन ने कहा था पड़ोसी नंबर 1 से। इन्होंने जो अचकन पहनी है वह इनकी ही है, ये भी नसरुद्दीन ने कहा था हुसैन साहब से। उन्होंने जो अचकन पहनी है उसके बारे में मैं चुप ही रहूं तो अच्छा है। ये तीनों लास्ट के तीनों वाक्य नसरुद्दीन जी ने कहा था। ठीक है, तो ये मिलान हमने कर लिया है। चलो दोस्त मोहल्ले में घूमाए, पहला। दूसरा, अपनी इस मामूली सी पोशाक में मैं लोगों से नहीं मिल सकता, दूसरा। तीसरा, वो जो अचकन इन्होंने पहन रखी है की है वह मेरी है। ठीक है, इन्होंने जो अचकन पहनी है, चौथा, इन्होंने जो अचकन पहनी है वह इनकी अपनी है। ठीक है, चौथा लास्ट, इन्होंने जो अचकन पहनी है उसके बारे में मैं चुप ही रहूं तो अच्छा है। तो इस तरीके से आपने मिलान कंप्लीट कर लिए। अब ये जो पूरे वाक्य बने हैं इनको आपको नीचे भी लिखना है। किस तरीके से, जैसे ये वाक्य बना है, चलो दोस्त मोहल्ले में घूम आए, तो ये पूरा वाक्य आपको कहाँ लिखना है, ये नीचे दिए फिलिंग द ब्लैंक्स में आपको लिखना है। ऊपर दिए गए वाक्य को जोड़कर नीचे लिखो। ठीक है, आपको जोड़ना है और यहाँ पर लिखना है। ठीक है, ओके।
इस तरीके से यहाँ पे सारे वाक्य, पांचों के पांचों वाक्य यहाँ पे लिख लेना और आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आपका कंप्लीट हो गया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम है क्वेश्चन नंबर टेन में तो आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन बहुत ईजी है, देखिए किस तरीके से। नीचे दी गई अचकन के चित्र में अपना मनपसंद भड़कीला रंग भरो। तो नीचे दिए गए जो चित्र है उसमें आपको कलर भरना है, सिर्फ और कुछ नहीं करना है। क्या करना है, कलर भरना है। तो ये जो अचकन दे रखी है, अचकन देख लो आप कैसी होती है। एक अचकन एक सूट जैसा होता है जो गले से लेके घुटनों तक होता है, इसमें आपको कलर करना है, ठीक है। इसमें कलर कर लीजिए। और ये worksheet का एंड हो गया। एक से लेके टोटल इस worksheet में ग्यारह क्वेश्चन थे, सारे पर्सन हमने कर लिए हैं। और ये ग्यारह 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 पर्सन ग्यारह पार्ट हैं, ठीक है। तो ये सारे पार्ट्स आप मैं बता देता हूँ किसमें देख सकते हो आप। worksheet ये मैं लिख के दिखा देता हूँ। प्लेलिस्ट का नाम hashtag worksheet class four hindi, ये worksheet का नाम है। आप यहाँ पे जाके ये प्लेलिस्ट में जाके ये worksheet, ये प्लेलिस्ट चेक कर लिए और इसमें सारे पार्ट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आगे और आपको पता ही हमारे चैनल जो है वो Kids Learning है, उसे आप सब्सक्राइब कर लें और whatsapp group का दे रखा है लिंक, उसको ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और अभी भी कुछ समझ में नहीं आया हो, जिस भी लेसन का आपको worksheet चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो कि सर इस लेसन का मुझे worksheet चाहिए। Thank you for watching this video, thank you, धन्यवाद। कमेंट करें जो भी समझ में आपको नहीं आया। Thank you.